Student, welcome back DK sir classes. आज की इस वीडियो में कक्षा बारह के बच्चों के लिए हिंदी से महत्वपूर्ण प्रश्न बताने जा रहा हूं, जो कि आज की इस वीडियो में आपका 10 नंबर पक्का हो जाएगा। 100 परसेंट यानी 100 परसेंट मैं गारंटी दे रहा हूं कि इसी में से आपका बोर्ड एग्जाम में बहुविकल्पी प्रश्न आने वाला है। तो आज की वीडियो अगर आप पूरा देख लेते हैं तो आपका 10 नंबर कोई नहीं रोकेगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको पूरा एनालिसिस के साथ काफ़ी हार्ड वर्क करने के बाद ये आपके क्वेश्चन लिखे गए हैं और इसका PDF भी आपको प्रोवाइड करेंगे। तो आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रही है। तो आप लोग अगर बोर्ड एग्जाम 2024 देने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपको बताने जा रहा हूँ तिरसठ क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ बाबू? तिरसठ क्वेश्चन, जिसमें से आपको गद्य साहित्य से यहाँ पे तैंतीस क्वेश्चन बताऊंगा। और तैंतीस क्वेश्चन के बाद यहाँ पे चलिए थोड़ा सा आगे समझ लीजिए, यहाँ पे देख सकते हैं ना, तैंतीस क्वेश्चन तो आपके गद्य साहित्य से हो गए। यहाँ पे पद साहित्य से आपको बोर्ड एग्जाम में पांच क्वेश्चन आते हैं, तो यहाँ पे आपको टोटल तीस क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया है। और आज की इस वीडियो का पूरा आपको PDF भी प्रोवाइड करेंगे। तो आप लोगों का छोटा सा एक सहयोग चाहिए, इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए। अगर आप 2024 का बोर्ड एग्जाम में अगर आपका टारगेट है कि इस बार हमें क्या करना है, नाइन्टी परसेंट से ऊपर नंबर लाना है सभी विषय मिलके, तो यहाँ पे सभी विषय का यहाँ पे आपका प्रिपरेशन कराया जा रहा है PDF के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिए। देख सकते हैं गद्य साहित्य बहुविकल्पीय प्रश्न बोर्ड पेपर 2024, 2024 के बच्चों के लिए बनाए थे, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था। 2024 100% पूछा जाएगा, किस तरीके का क्वेश्चन होने जा रहा है आप देख पा रहे हैं। ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हैं ना, 33 क्वेश्चन तो पहले अटेम्प्ट करने वाले हैं। इस 33 क्वेश्चन में आप कितने सही कर पाते हैं आप अपने को जज कीजिए, ठीक है। और लास्ट में कमेंट में ये भी बताइए कि मैंने कितना सही किया था, ठीक है, और कितना गलती। आप देख सकते हैं यहाँ पे सन भी लिखा गया है क्वेश्चंस का, तो ये 2020 तक के लिखा हूँ, ये 2022 में भी क्वेश्चन आया था और 2023 में भी ये क्वेश्चन आ चुके हैं सारे के सारे, इसीलिए इसको सेलेक्ट किया गया। काफ़ी हार्डवर्क लगा है, तो आप लोगों का सहयोग चाहिए, शेयर कीजिएगा। चलिए इसका PDF भी प्रोवाइड करेंगे बीच में। देखिए पहला, कवि वचन सुधा के संपादक थे कौन, और इतने सन में पूछा गया है, और ये 2022 में भी आया था, 2023 में भी, ठीक है। तो इसका मैं डायरेक्ट आंसर बताते चलूंगा, आप अपने मन में इसका आंसर जांच करते चलिएगा। कवि वचन सुधा के संपादक कौन थे, तो यहाँ पे देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, ख नंबर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। इसके बाद सेकंड नंबर प्रश्न पढ़ेंगे हम। देखिए टाइम ज़्यादा नहीं देंगे आपका यहाँ पे, मतलब कि ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, प्रश्न पढ़ेंगे, इसका आंसर याद कराने की कोशिश करेंगे।
कल्पलता निबंध संग्रह कौन सी है? तो इसमें तो सन में डाल दिया हूँ, 2022-23 में भी एक क्वेश्चन आए थे बाबू कि कल्पलता निबंध संग्रह है किसकी, तो यहाँ पे चार ऑप्शन हैं। तो यहाँ पे देखिए घ नंबर जो वासुदेव सर अग्रवाल जी का है, ये कल्पलता निबंध संग्रह, ठीक है ना। चलिए आगे प्रश्न चलते हैं और लास्ट में आपको बताना है ये भी कि कितने प्रश्नों का जवाब आप दे पाए थे सही सही, ठीक है, ईमानदारी के साथ बोलना है, ठीक है। तीन नंबर, आनंद कादम्बिनी पत्रिका का संपादन करते थे, कौन करते थे? एक एक क्वेश्चन का जवाब देना है आपको। खंड ख नंबर, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जी, यही प्रेमघन जी को हम बोलते हैं बद्री नारायण चौधरी जी, ठीक है। आनंद कादम्बिनी पत्रिका का संपादक किए करते थे। इसके बाद बाबू चार नंबर पे आ चुके हैं। देखिए कि हिंदी प्रदीप के संपादक थे, कौन थे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से इसमें से कौन सा सही है आप सभी को कमेंट में छाप देना है, ठीक है। देखिए बालकृष्ण भट्ट जी कौन है? बालकृष्ण भट्ट जी। जो भी बच्चे को मन में ये क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है समझिए कि आप राइट जा रहे हैं और प्रिपरेशन आप जबरदस्त करते चल रहे हैं। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, ब्राह्मण पत्रिका के संपादक थे। ब्राह्मण जो पत्रिका थी इसके संपादक कौन थे? चार ऑप्शन हैं, इसमें से कौन सा सही है आप सबको बताना है। तो ख नंबर जिस बच्चे का प्रताप नारायण मिश्र आ रहा है ना, ये याद किए इसका सही आंसर, उन सभी बाबू का कंग्रेचुलेसन कि आप अच्छे से प्रिपरेशन किए हैं। आगे चलते हैं, छह नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिएगा, आवारा मसीहा नामक जीवनी विधा रचना के लेखक कौन है? यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए हैं ना, तो पहला देख ही पा रहे हैं ख नंबर, ग नंबर, घ नंबर। आवारा मसीहा नामक जीवनी की विधा की रचना के लेखक किसे माना जाता है? जल्दी से कमेंट कीजिएगा। जो बच्चे बोल रहे हैं कि सर विष्णु प्रभाकर होगा, उन सभी का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबके सामने seven number, seven number question लिखा है, हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास है। हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास है। अगला प्रश्न सेवन नंबर क्या बोला है देखिएगा कि हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास, इसमें से चारों में से कौन सही है कमेंट में छाप दीजिए। जो बच्चे बोल रहे हैं परीक्षा गुरु, उन सभी का सही है। आगे प्रश्न हम कंटिन्यू करने चल रहे हैं, बताने के लिए आप रेडी हो जाइए। यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोला गया है कि क्या भूलूं क्या याद करूं की रचना विधा है। चारों में से कौन सही है? संस्मरण, डायरी, आत्मकथा, यात्रा वृत्त। चारों में से कौन सही है कमेंट में छाप दीजिए अपना अपना आंसर। जो बच्चे बोल रहे हैं कि आत्मकथा ग नंबर है, उन सभी हमारे डियर स्टूडेंट के लिए कांग्रेचुलेसन की आप तैयारी बेस्ट कर रहे हैं और ऐसे ही करते रहिए। यहाँ पे इस चैनल पे बेस्ट हम तरीका से आपको वीडियोस देंगे। ओके, चलिए नौ नंबर, स्कंदगुप्त नाटक के लेखक कौन है? स्कंदगुप्त नाटक के प्रेमघन, लक्ष्मी नारायण मिश्र, जयशंकर प्रसाद, धर्मवीर भारती। चारों में से कौन सा सही है? जो बच्चे करें जयशंकर प्रसाद जी की स्कंदगुप्त नाटक है, सभी का करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं बाबू दस नंबर कि अपनी खबर किस विधा की रचना है। अपनी खबर जो है किस विधा की रचना है? निबंध, आत्मकथा, उपन्यास, कहानी। चारों में से कौन सही है? तो सभी लोग बता रहे हैं आत्मकथा। आत्मकथा जो बता रहे हैं उन सभी का करेक्ट हो गया। इसके बाद हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है। मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है? जीवनी साहित्य, कहानी का, डायरी का, आत्मकथा का। तो जो बच्चे बोल रहे हैं ना कि आत्मकथा का है, तो सभी का करेक्ट हो गया। ओके, प्रिपरेशन जबरदस्त कीजिए। अभी तैंतीस क्वेश्चन तो पहले गद्य साहित्य से कंप्लीट करने के ठीक बाद आपको पद्य साहित्य से भी करा दे देंगे, इसी से आपका दस नंबर पक्का हो जाएगा। बारहवीं नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं कि सरदार पूर्ण सिंह किस युग के लेखक हैं। सरदार पूर्ण सिंह जो थे वो किस युग के लेखक थे? भारतेंदु युग, द्विवेदी, छायावाद, प्रतिगतिवादी युग। चारों में से कौन सा सही है? जो बच्चे बोल रहे हैं कि द्विवेदी युग के, यानी ख नंबर, उन सभी का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका तेरह नंबर। चलिए लिखा है कि सौ अजान एक सुजान के लेखक कौन है? सौ अजान एक सुजान के लेखक कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, यहाँ पे श्याम सुंदर दास, बालकृष्ण भट्ट। चारों में से कौन सही है? छाप दीजिए अपना आंसर। जो बच्चे बोल रहे हैं ना कि सर बालकृष्ण भट्ट जी होंगे, ये सौ अजान एक सुजान के लेखक, उन सभी का सही। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पंद्रह नंबर। चलिए, दीप जले शंख बजे विधा है। दीप दीप जले शंख बजे किसकी विधा है? रेखा चित्र, ललित निबंध के, यात्रा वृतांत, संस्मरण। चारों में से कौन सही है? चलिए, जो बच्चे बोल रहे हैं कि संस्मरण का होगा उन सभी का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर। चलिएगा, ध्यान दीजिएगा कि भाषा और आधुनिकता के लेखक किसे माना जाता है? पहला है doctor Hazari Prasad Dwivedi, doctor Vasudev Sharan Agarwal, doctor APJ Abdul Kalam, चौथा है प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। भाषा और आधुनिकता के लेखक किसे माना जाता है? तो प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। चौथा ऑप्शन आप पढ़ रहे हैं ना, ये सत्य हो जाएगा इससे क्वेश्चन का आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न सोलह नंबर, कुटज निबंध संग्रह के लेखक कौन है? कुटज निबंध संग्रह के लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, राजा लक्ष्मण सिंह जी। सोलह नंबर का जो भी बच्चे बोल रहे हैं कि हजारी प्रसाद द्विवेदी होगा, उन सभी का प्यारे स्टूडेंट का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम चल रहे हैं सत्रह नंबर। चलिए जवाब देने के लिए हाजिर हो जाइए। सत्रह नंबर मेरे प्यारे रसगुल्लू, यहाँ पे इंदुमती कहानी के लेखक, इंदुमती कहानी के लेखक किससे माना गया है? वृंदावन लाल वर्मा, किशोरी लाल गोस्वामी, अज्ञेय जी को, प्रेमचंद्र जी को। सत्रह नंबर का छाप दीजिए। जो बोल रहे हैं किशोरी लाल गोस्वामी, उन सभी का सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न आ गया है बाबू सत्रह के बाद अठारह कि वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित कृति कौन सी है? कौन सी कृति चारों में से पुनर्नवा है या पृथ्वी पुत्र है, आलोक पर्व है, धरती के फूल है? चलिए फटाफट से छाप देना अपना आंसर। जो बच्चे बोल रहे हैं कि पृथ्वी पुत्र है, ख नंबर, उन सभी का करेक्ट हो गया। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर की प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी लेखक हैं किसका? सदाचार का तबीज, यहाँ पे साहित्य श्रेक और प्रेम का, यहाँ पे मेरे विचार मंथन। चारों में से कौन सा सही है? छाप देना, छाप दीजिए फटाक से। यानी कि जो बच्चे बोल रहे हैं मेरे विचार सही है। चलिए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। बीस नंबर, बीस नंबर पे आ चुके हैं। यशपाल कृत सिंहवालोकन रचना विधा है किसकी है? आत्मकथा के, की रेखा चित्र के, की संस्मरण की, की कहानी के। चलिए छाप देना है आप सभी को। जो बच्चे बोले हैं कि सर आत्मकथा की है, या यश यहाँ पे देखिए यशपाल कृति सिन्हावले, ये रचना विधा जो है आत्मकथा की है, सबका सही जा रहा है। बेस्ट तैयारी कीजिए, इस चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सब की बेस्ट तैयारी कराएंगे हम। इक्कीस नंबर, निराला की साहित्य साधना के लेखक किसे माना गया है बाबू? तो निराला की साहित्य साधना के लेखक सूर्यकांत त्रिपाठी, महादेव वर्मा, कन्हैयालाल मिश्र, डॉक्टर रामविलास शर्मा। चारों में से कौन सही है? जो बच्चे बोल रहे हैं कि डॉक्टर रामविलास शर्मा होगा सर, उन सभी का सही है। ओके, चलिए आगे हम चलते हैं, कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन बाईस नंबर। बाईस नंबर क्वेश्चन की आलोचनात्मक कृति साहित्य सहचर के लेखक कौन है? आलोचनात्मक कृति साहित्य सहचर के लेखक रामचंद्र शुक्ल जी, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी, हरशंकर प्रसाई। चलिए चारों में से कौन सा है सही छाप दीजिए। हजारी प्रसाद द्विवेदी। जो बच्चे बोल रहे हैं कि चार ग नंबर होगा इसका, तो सही है ग नंबर हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न आपके सामने तेईस नंबर, तेईस नंबर का जवाब दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हम तो लास्ट में पूछेंगे कितने सही किए थे। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी है? चलिए आनंद कादम्बनी, इसके बाद दीनमान, इसके बाद साप्ताहिक हिंदुस्तान, इसके बाद आजकल। चारों में से कौन सा सही है? चलिए फटाक से बताइए। का आनंद कादम्बनी, यानी कि पहला हो जाएगा इसका सही आंसर। आगे हम चलते हैं चौबीस नंबर पे। लिखा है कि स्वा ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक किसे माना जाता है? ध्रुव स्वामिनी जो नाटक है इसके राइटर कौन है? तो यहाँ पे कौन नंबर? राम कुमार वर्मा, जयशंकर प्रसाद जी, बालकृष्ण भट्ट जी, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। तो इसका करेक्ट आंसर जो बच्चे बोल रहे हैं कि जयशंकर प्रसाद जी हैं, उन सभी का सही जा रहा है, ठीक है। आगे प्रश्न हम चलते हैं पच्चीस नंबर पे कंटिन्यू कर रखे हैं।
कि अशोक के फूल, अशोक के फूल निबंध के लेखक किससे माना गया है? चलिए, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, विद्या निवास मिश्र जी, राम विलास शर्मा, चारों में से कौन सा सही है? जो बच्चे सही जवाब देंगे उनका सही जाएगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी जो कह रहे हैं सही गया, ठीक है। अगला प्रश्न आप 26 नंबर, चलिएगा, प्रेमचंद्र की कहानी का नाम बता दीजिए कि प्रेमचंद्र जी की क्या कहानी थी? तो कफन थी या गुंडा थी या रोज था या चीफ की दावत थी, चारों में से कौन सा सही है आप अगर बता देते हैं। ये 2022-23 में क्वेश्चन आए हुए हैं, लेकिन 20 लिखा हुआ है, 20 लिखा हुआ, मतलब इससे कोई डाउट नहीं है, मतलब कि ये क्वेश्चन आप सीरीज उठाएंगे या आप अपना पेपर उठाएंगे पिछले साल का तो क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। 26 नंबर का आंसर दीजिएगा। जो बच्चे बोले हैं कफन होगी प्रेमचंद की कहानी, तो इसी का राइट आंसर क होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके 27 नंबर, ठीक है। विद्या निवास मिश्र निबंधकार हैं, इसके ललित निबंध के, विचारात्मक निबंध के, मनोवैज्ञानिक निबंध के, भावनात्मक निबंध के, चारों में से कौन सा सही है? जो बच्चे का याद है कि ललित निबंध है विद्या निवास मिश्र जी का निबंध, ये सही हो जाएगा क नंबर ऑप्शन। ओके, अगला प्रश्न 28 नंबर क्वेश्चन को कंटिन्यू कर रखे हैं। हरिशंकर परसाई की जैसे उनके दिन फिरे किस विधा की रचना है? उपन्यास का, कहानी का, निबंध का कि नाटक का? चारों में से ऑप्शन कौन करेक्ट है? जल्दी से छाप दीजिए अपना अपना आंसर। ख नंबर, जो बच्चे को मालूम है कि कहानी का ये है हरिशंकर परसाई की जैसे उनके दिन फिरे, ये उन्हीं की विधा है कहानी के माध्यम से, ठीक है। अगला प्रश्न 29 नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं कि द्विवेदी युग के लेखक किससे माना गया है? सदल मिश्र जी को, मोहन राकेश जी को, सरदार पूर्ण सिंह जी, अगे जी, चारों में से कौन सही है आप छाप दीजिए। ग नंबर जो बच्चे करें सरदार पूर्ण सिंह जी, सही जा गया आंसर। चलिए 29 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 30, क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा है किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, हरिशंकर प्रसाद, सॉरी हरि, हरिवंश राय बच्चन, अज्ञेय जी, चारों में से कौन सा सही है लिखिएगा आंसर। जो बच्चे बोल रहे हैं कि बच्चन जी की है, हरिवंश राय बच्चन जी की, सही है। आगे चलते हैं, यहाँ पे 31 नंबर, विशस्य विस्मौधम की गद विधा है। विशस्य विस्मौधम की गद विधा है कहानी का, नाटक का, उपन्यास का, निबंध का। चलिए चारों में से कौन सा सही है? 31 नंबर क्वेश्चन के बाद अभी हम दो क्वेश्चन कराएंगे तो फिर पूछेंगे। ख नंबर जो बच्चे बोल रहे हैं नाटक का सही गया, सॉरी सॉरी 31 नंबर क्वेश्चन है ना, इकतीस का ख कहानी तो ठीक है, आगे चलते हैं, बत्तीस नंबर पे आ चुके हैं। अरे यायावर रहेगा याद के लेखक किसे कहते हैं? यशपाल, मुक्तिबोध, अज्ञेय जी को, नगेंद्र जी को। चारों में से कौन करेक्ट है आप छाप दीजिए। ग नंबर जो बच्चे बोल रहे हैं अज्ञेय जी का, सच्चिदानंदन, हीरानंदन, वात्स्यायन अज्ञेय जी का, इन्हीं का अरे यायावर रहेगा याद, ये उन्हीं के लेखक थे। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन लिखा है कि बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है? जो बच्चे को मालूम है फटाक से आंसर कमेंट कीजिए। निबंध, उपन्यास, रेखाचित्र, आत्मकथा। जो बच्चे बोल रहे हैं कि उपन्यास होगा, सही जवाब उपन्यास। अब आप बताइए कि तैंतीस क्वेश्चन में से कितने किए हैं। इसके बाद अभी हम ये गद्य साहित्य से क्वेश्चन था, गद्य साहित्य से तैंतीस क्वेश्चन बता दिए, आपका पांच नंबर बन गया। इसके बाद पद साहित्य स्टार्ट करेंगे यहाँ से, और इसमें आपके टोटल तीस क्वेश्चन अभी कंटिन्यू करके बताएंगे। आप तिरसठ क्वेश्चन आज इस वीडियो से तैयार कर रहे हैं, जिसमें आपका दस नंबर पक्का होने जा रहा है। तो इसका PDF भी हम टेलीग्राम पे और यहाँ पे जो व्हाट्सएप का चैनल नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे भेजेंगे, ज्वाइन हो जाइए जो हमारे डियर स्टूडेंट नए नए जुड़े हैं। चलिए इस पद साहित्य को अब हम यहाँ से कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप सबके लिए पहले स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए मैं एक मोटिवेशन सुना देता हूँ, प्यारा सा मोटिवेशन है, जरूर आप मोटिवेट हो जाएंगे और कंटिन्यू रखेंगे अपनी स्टडी को। सुनिए कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। चलिए इस मोटिवेशन के साथ साथ हम आगे के पद्य साहित्य वाले क्वेश्चन को कंटिन्यू कर लेते हैं। चलिए बाबू ध्यान से पढ़िएगा, आप लोगों के लिए हम बहुत हार्ड वर्क किए हैं, यानी लिखने में आप तो समझते हैं कितना वर्क लगता है, मेहनत लगता है। पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है आप सबके सामने, कह रहा है कि कामायनी महा काव्य में सर्गों की संख्या कितनी होती है। चलिए नौ, बारह, पंद्रह, सत्रह, चारों में से छाप दीजिए अपना आंसर। जो बच्चे कह रहे हैं कि पंद्रह होता है सर, तो सही गए आप। चलिए जो बच्चे अभी तक लाइक नहीं है, प्यारा सा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए सेकंड नंबर, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष, मतलब किस वर्ष हुआ था तार सप्तक का? सन उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ तिरालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इकतीस। चलिए छाप दीजिए कौन सा दूसरा का ऑप्शन सही है। दूसरा का कौन सही है? तो उन्नीस सौ तिरालीस में हुआ था, है ना। आप सभी लोग परिचित हैं कि प्रकाशन तार सप्तक का उन्नीस सौ तिरालीस में ही हुआ था। आगे प्रश्न करते हैं कंटिन्यू थर्ड नंबर। <clears throat> रीति मुक्त काव्य के रचनाकार कवि कौन है? रचनाकार कवि किससे माना गया है? भूषण जी को, घनानंद जी को, बिहारी को, बोध ठाकुर जी को।
तो रीति मुक्त काव्य के रचनाकार कवि, रीति मुक्त काव्य के रचनाकार कवि इसमें दो हो जाएँगे। एक तो आपको पहला ही दिख रहा है भूषण, इसके बाद बोध ठाकुर भी। तो आपको पेपर में दो ऑप्शन वाला नहीं मिलेगा, मैं लेकिन यहाँ पे लिख दिया हूँ, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दो हो जाएँगे इसमें पेपर में, लेकिन एक ही ऑप्शन वाला सही वाला आएगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिए। चार नंबर पे चलते हैं। सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार उसकी किस विद्या की रचना है? किस विद्या की रचना? लोकायतन पे, युगांत पे, काला और बूढ़ा चांद चिदम्बरा पे। चलिए किसमें से कौन सा सही है, चारों में से आप छाप दीजिए। चलिए चार नंबर का कौन सही है? चार नंबर जो बच्चे कह रहे हैं चिदम्बरा है, उन सभी का हमारे प्यारे स्टूडेंट का सही है। आगे चलते हैं पांच नंबर। पांच नंबर क्वेश्चन पे देखिएगा, ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि का प्रमुख कवि कौन है? चारों में से जल्दी से बताइए, चार चारों में से कौन सा है? कबीरदास। जो बच्चे कह रहे हैं कबीरदास, उन सभी का करेक्ट हो गया। चलते हैं छह नंबर क्वेश्चन पे, क्या लिखा है? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? वैदेही वनवास, प्रिय प्रवास, साकेत की ग्राभय। चलिए चारों में से छह नंबर का बताइए कौन सा सही है। दो नंबर जो बच्चे कह रहे हैं कि प्रिय प्रवास हो जाएगा सर, उन सभी का सही जा रहा है। आगे प्रश्न हम बात करेंगे सेवन नंबर कि तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष कौन सा है? उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ सत्तावन। चारों में से कौन सा सही है? जो बच्चे मालूम है कि उन्नीस सौ उनसठ में तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, उनका सही गया। <clears throat> आगे चलते हैं, आठ नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं। रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था किस क्षेत्र में? कुरुक्षेत्र में या रश्मि रथी पर या उर्वशी पर या हुनकार पर? किस चीज पर मिला था? आठ नंबर क्वेश्चन का जवाब दीजिए। यानी उर्वशी जो बच्चे को याद है उन सभी का सही है। आगे प्रश्न नंबर नौ नंबर चलते हैं। नौ नंबर प्रश्न क्या बोला है कि हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है, किसको माना जाता है? सर्वप्पा को, सहरपा को, लुईपा को, कहड़पा। यहाँ पे देखिए कहपा, ये कहड़पा है। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन का जवाब दीजिए। यानी जो बच्चे कहेंगे सरहप्पा होगा, सही है। हिंदी का प्रथम कवि सरहप्पा को माना गया है, ठीक है। आगे चलते हैं दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? नहीं मिला है ना, तो रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। चारों में से कौन सही जा रहा है कि जयशंकर प्रसाद जी को नहीं मिला है, ठीक है ना, इन्हीं को यानी कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है। आगे प्रश्न ग्यारह नंबर पे चल रहे हैं ना, ग्यारह नंबर क्वेश्चन आप सबके सामने कि हिंदी साहित्य के किस काल के पूर्व मध्य काल कहा जाता है? आदिकाल को, भक्ति काल को, रीति काल, यहाँ पे आधुनिक काल। चारों में से कौन सा सही जा रहा है? तो जो बच्चे कह रहे हैं कि भक्ति काल होगा, सही जा रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं।
कितनी नावों में कितनी बार काव्यकृति है, किसकी काव्यकृति है? अज्ञेय जी यानी कि सच्चिदानंदन हीरानंदन वात्स्यायन अज्ञेय, हरिस हरिवंश हरिवंश राय बच्चन जी की, गिरजा कुमार माथुर, सुमित्रा नंदन पंत। बारह नंबर कितनी नावों में कितनी बार किसकी है काव्यकृति? छापिए इसका आंसर सच्चिदानंदन हीरानंदन वात्स्यायन, यानी पहला जो है ये उन्हीं की कितनी बारों में कितनी नाव काव्यकृति है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ गया है तेरह नंबर, हरी घास पर क्षण भर कृति निम्नलिखित में से किसकी है? चारों ऑप्शन में से किसकी कृति है? यानी भवानी प्रसाद मौर्य जी की, बालकृष्ण भट्ट शर्मा जी की, अज्ञेय जी की, नागार्जुन की। चलिए जो बच्चे को याद है कमेंट में छाप दीजिए। हरी घास पर क्षण भर ये है अज्ञेय जी की, किसकी है कृति? ये अज्ञेय जी की कृति है। आगे प्रश्न नंबर चौदह, चलिए कि अष्ट छाप के कवि नहीं है, इस चारों में से कौन से अष्ट छाप के कवि नहीं है? पहला है परमानंद दास जी, गोल गोस्वामी तुलसीदास, सॉरी गोविंद गोस्वामी जी, तीसरा है ईश्वर दास, चौथा है नंददास। चारों में से कौन सा सही है? तो ईश्वर दास जो कह रहे हैं उन सभी का सही जाया। आगे प्रश्न नंबर फिफ्टीन, चलिए निम्नलिखित में से एक चंपू काव्य, चंपू काव्य कौन सी है बाबू? देखिए पंचवटी है, द्वापर है, यशोधरा है, सिद्धराज है। चारों में से कौन सी है जो चंपू काव्य के थ्रू आती है? पंद्रह नंबर बताइए जल्दी से। यशोधरा जो बच्चे कह रहे हैं ये चंपू काव्य के थ्रू आती है, सही जा रहा है, आप एकदम बेस्ट तरीके से तैयारी कर रखे हैं। चलिए सोलह नंबर पे आ गए हैं कि विनय पत्रिका किस काल की रचना है? विनय पत्रिका किस काल की रचना है? आदिकाल, मुक्ति काल, रीति काल, आधुनिक काल। चारों में से कौन सा सही जा रहा है? तो जो बच्चे को मालूम है कि मुक्ति काल होगा उन सभी का हमारा राइट आंसर गया। अगला प्रश्न बाबू सत्रह नंबर पे आ गए हैं कि रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी है? चलिए पृथ्वी पुत्र है, परशुराम की प्रतीक्षा है, ऐसा कोई घर आपने देखा नहीं, यानी देखा है, स्वर्ण की किरण। चारों में से कौन सा सही गया? चलिए जल्दी जवाब दीजिए। परशुराम की प्रतीक्षा जो बच्चे बता रहे हैं सबका करेक्ट हो गया। अगला प्रश्न हमारे सामने, थोड़ा सा एक मोटिवेशन कर देते हैं तब प्रश्न पढ़ते हैं कि आंखों में नींद बहुत है, आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं, और यही समय है कुछ करने का, इसे खोना नहीं। चलिए समय बहुत कीमती है, आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं करना है। हिंदी का प्रथम यानी कि महाकाव्य माना जाता है, किसको माना जाता है? रामचरितमानस को, पद्मावत को, पृथ्वीराज रासो को, रा, रामचंद्रिका को। चारों में से कौन सा सही है? फटाक से आंसर था, यानी कि पृथ्वीराज रासो जो बच्चे बता रहे हैं उनका सही गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, निम्न में से कौन मैथिली शरण गुप्त की रचना है? यानी कि आंगन के पार द्वार, अनघ, युगवाणी, परशुराम की प्रतीक्षा। कौन सा सही है? छाप दीजिए। यानी कि अनघ जो बच्चे कह रहे हैं ख नंबर ऑप्शन उनका सही गया। ओके, अगला प्रश्न हम चलते हैं, बीस नंबर पे आ गए हैं। बीस नंबर, निम्न में से जयशंकर प्रसाद की काव्यकृति है। चारों में से कौन सी काव्यकृति है जो जयशंकर प्रसाद की है? इत्यलम, अनामिका, द्वापर, चित्रधारा। चलिए बीस नंबर का जवाब दीजिए, चारों में से कौन सही है? चित्रधारा जो बता रहे हैं <clears throat> उनका सही है। आगे प्रश्न नंबर इक्कीस पे आगे हैं, राम की शक्ति पूजा कविता के रचयिता कौन है? किसने रचा है इस कविता को राम की पूजा? जयशंकर प्रसाद जी, मैथिली शरण गुप्त जी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अज्ञेय जी। चारों में से कौन सा सही है? जो बच्चे बोल रहे हैं कि सर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला होगा, सही गए, आपका सही जवाब है। आगे प्रश्न कंटिन्यू कर रहे हैं, 22 नंबर पे आ चुके हैं। ध्यान दीजिएगा कि सुमित्रा नंदन पंत सुकुमार कवि हैं, किसके? प्रकृति के, आशा के, श्रद्धा के, इंडा के। तो इसका करेक्ट आंसर आप छाप दीजिएगा। जो बच्चे कह रहे हैं कि सर प्रकृति के ही सुमित्रा नंदन पंत सुकुमार कवि माने जाते हैं, उनका सही गया क नंबर। आगे हम चले चल रहे हैं, देखिए ध्यान से तेईस नंबर पे कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम बता दीजिए। चलिए बता देना है आप लोग को कि कामायनी के प्रथम सर्ग कौन सी है? चिंता है या आशा है या श्रद्धा है या इंडा है? चारों में से कौन सा है सही? चलिए जो बच्चे करें चिंता है, यानी पहला प्रश्न क नंबर ऑप्शन सही है, उन सबका सही गया। आगे हम कंटिन्यू कर रहे हैं चौबीस नंबर पे। चलिए चौबीस के बाद अभी हम लोग तो टोटल और मतलब छह प्रश्न करेंगे, इसके बाद तो कंप्लीट हो ही जाएगा ये का हमारा सीरीज। छब्बीस चौबीस नंबर, पृथ्वीराज रासो का रचना काल कौन सा है? वीर गाथा काल, यहाँ पे भक्ति काल, यहाँ पे है आपके रीति काल, इसके बाद आधुनिक काल। चारों में से कौन सा सही है? छापिए अपना आंसर कमेंट बॉक्स में। पृथ्वीराज रासो जो है वीर गाथा काल के कवि हैं, ये रचना काल में हुआ था। पहला प्रश्न यानी कि पहला ऑप्शन सही है। ओके, अगला प्रश्न पच्चीस नंबर पे हम आ चुके हैं कि नई कविता युग की रचना किस कौन सी है? यमा है, खुशबू के शिलालेख है, प्र, प्रलय सृजन है, पुरूरवा है। यानी पच्चीस नंबर का कौन सा सही है? खुशबू के शिलालेख, यानी जो बच्चे ख नंबर बता रहे हैं सही गए। आगे प्रश्न में चलेंगे ना, ध्यान दीजिएगा छब्बीस नंबर पे। छब्बीस नंबर हम कंटिन्यू कर रखे हैं, ध्यान दीजिए।
कि चुभते चौपदे के रचनाकार कौन है? सुमित्रा नंदन पंत, भारतेंदु हरिश्चंद्र, मैथिली शरण जी, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी। चारों में से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है? चुभते चौपदे की रचना किसने किया था? चलिए छापिए। जो बच्चे बोले हैं कि सर चार नंबर जो ऑप्शन है सही है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी, उन सभी का करेक्ट है। ओके, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की तरफ चल रहे हैं। इससे पहले जो बच्चे इसका PDF लेना चाहते हैं उनको बता देते हैं कि डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Channel का लिंक मिलेगा, देख लीजिएगा। सूफी काव्य के कवि कौन है? सूफी काव्य के कवि किससे माना गया है? रसखान को, रहीम को, जायसी को, नानक को। चारों में से कौन सा सही है जवाब? छाप दीजिए अपना आंसर। जो बच्चे कहना है कि सर जायसी का है ये सूफी काव्य धारा के कवि सही है, उनका करेक्ट हो गया। अगला प्रश्न 28 नंबर, ध्यान दीजिए। <clears throat> यमा रचना है, यमा किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद जी की, महादेवी वर्मा जी की, अगेज जी की, सुमित्रा नंदन पंत। यमा किसकी रचना है जल्दी से बताइए कमेंट में। जो बच्चे कह रहे हैं कि सर महादेव वर्मा जी की है, तो सही गए, आपका आंसर करेक्ट है। आगे हम बात करते हैं 29 नंबर क्वेश्चन पे। कह रहे कि कामायनी किस युग की रचना है? कामायनी किस युग की रचना है? द्विवेदी युग, छायावादोत्तर युग, छायावादी युग, भारतेंदु युग। चारों में से कौन सा सही है? तीन नंबर जो बच्चे बोल रहे हैं ना कि सर छायावादी युग की है, उनका सही गया आंसर। आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, आप देख ही पा रहे हैं तीस नंबर, ये आपके पद्य साहित्य का आखिरी क्वेश्चन कि प्रिय प्रवास काव्य कृति का मुख्य रस कौन सा है? श्रृंगार, यहाँ पे देखिए संयोग श्रृंगार करुण है, वियोग श्रृंगार शांत है। चारों में से कौन सा सही है? तो तीन नंबर वियोग श्रृंगार, तीसरा ऑप्शन सही है। तो टोटल आपने गद्य से और पद से कितना सही किया? गद्य से तैंतीस क्वेश्चन आपको बताए गए हैं, प्लस पद से आपके तीस क्वेश्चन, तो टोटल तिरसठ क्वेश्चन हुए ना। तिरसठ में आप कितने सही किए हैं, कितने गलती किए हैं, ये भी बताइए कमेंट करके ईमानदारी के साथ। और इसका PDF अगर आप लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक दिए हैं, टेलीग्राम और व्हाट्सएप का दोनों चैनल का लिंक है, आप वहां पे जाइएगा, जुड़िएगा, वहीं पे इसका आपको PDF का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, PDF मिल जाएगा। और इस वीडियो को प्यारा सा लाइक शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thanks for watching dear students.